Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C.S. Payal and this video में हम पढ़ने वाले हैं कि कैसे quality एक problem है small businesses के लिए C.S. से पहले हमने और भी बहुत सारे problems के बारे में discuss किया हैं यहां हम quality के बारे में discuss करेंगे तो आईए देखते हैं इसमें क्या लिखा हुआ है They are saying many small business organizations do not adhere to desired standards of quality बहुत बार ऐसा देखा जाता है कि small businesses जो होते हैं हमने ना कुछ quality standards बना के रखे हुए कि इसके beyond अगर आपने act किया इसके beyond अगर आपने product बनाया तो वो अच्छा consider नहीं किया जाएगा So what they are saying, they are saying basically कि बहुत बार small business organizations को यह मौका मिलता है कि भाया आप अच्छा perform किजिए अच्छी quality introduce किजिए लेकिन वो उस चीज को एड़े हैर ही नहीं करते हैं उस चीज को follow ही नहीं करते हैं एड़े हैर का मतलब होता है उसको follow करना उसके according चलना लेकिन small businesses नहीं करते हैं इसके बारे में कुछ भी और वो उसी quality का बना देते हैं जिस quality का बनाना चाहते हैं या जो quality उनके पास available होती है इसका एक बहुत बड़ा reason ये भी है कि reason बताने से पहले मैं आपको एक phrase बताना चाहूंगी that is beggars can't be choosers जो लोग खुद ही भीख मांग रहे होते हैं वो choose नहीं कर सकते वो क्या करना चाहते हैं क्या नहीं करना चाहते एक पटिकुलर चीज रख दी जाए फुरसे इसको रोटी दाल सबजी देदी चाहिए he won't be saying कि नहीं नहीं मुझे तो पीज़ा चाहिए obviously नहीं भोल सकता है वो बचारा 10 दिन से भूखा है उस टाइम पे उसको अपनी भूख मिटानी है instead of अपना taste buds को देखना है तो यहां पर यह सेम चीज बोलते हैं कि small businesses के पास इतना पैसा ही नहीं होता कि वो उस quality के according समान बना पाएं क्योंकि quality के लिए आपको क्या चाहिए अच्छे raw materials चाहिए आपके पास पैसा ही नहीं है तो आपको अच्छे raw materials कहां से मिलेंगे so यहां पे same problem small businesses के उपर जाती है कि वो अच्छी चीजों के arrangement नहीं कर पाते अच्छा goods produce नहीं कर पाते quality wise क्योंकि उनके normal raw materials ही उस level के नहीं होते हैं instead they concentrate on cutting the cost and keeping the prices low जादा तर क्या कोशिश करते हैं कि जादा से जादा cost cutting करें सस्ते वे में बनाए चीजों को ताकि उनको कुछ profit भी मिल पाए मैंने आपको पहले ही बताया था large industries large profits बनाती है तो small industries में profit भी small आता है अगर आपको चाहिए थोड़ा सा अच्छा सा profit निकल के कड़ेगा बल्क में देखें not afford तो यह क्या करते हैं cost cutting करते हैं फिर दे से दिदो नौट हाव adequate resources to invest in quality research उनके पास इतने पैसे नहीं होते हैं कि वह quality research के बारे में सोच सके quality research is a procedure जिसमें हम quality देखते हैं products की अच्छी है के नहीं है अगर आप डिस्कवरी जैसे चीज़े देखते होंगे चानल्स देखते होंगे तो आपने बहुत बार महाँ पर अगर factories देखें तो usually क्या होता है हर एक factory में दो लोग last में खड़े होते हैं जो सिर्फ quality check कर रहते है यह product अच्छा बना यह नहीं बना उसको निकाल के side कर देंगे तो यह चीज़ें बड़ी factories तो कर सकते हैं लेकिन क्या छोटी factories कर सकती हैं बिल्कुल भी नहीं कर सकती हैं तो what they are saying is कि इनके पास इतने adequate resources ही नहीं होते कि quality research पर खर्चा कर पाएं and maintain the standards of the industry nor do they have the expertise to upgrade technology नाहीं उ तो overall किसी भी चीज़ की बात कीज़ें यह example sample मतलब सामने से यही बोलेंगे कि हमार पास तो उस चीज़ के लिए पैसे ही नहीं है तो हम यह चीज़ कर ही नहीं सकते फिर they are saying in fact maintaining quality is their weakest point when competing in global markets maintaining quality is their weakest point अगर हम बात करते हैं उनके quality के बारे में तो उनका सबसे weak point होता है क्योंकि वो उस चीज़ में कभी वे अच्छे बड़ी ही नहीं सकते marketing तो वैसे ही नहीं कर पा रहे थे ढंक से क्योंकि उसके लिए पैसे नहीं थे quality भी अगर आप अच्छी नहीं रखेंगे तो आपके products बिकेंगे ही नहीं बट ये बात small businesses को समझ नहीं आती है और वो क्या करते हैं सिर्फ produce करने पर इध्यान देते हैं कितना भी कमालेंगे हो स्मॉल पीपल होंगे जो की सस्ती चीज खरीदना चाहते हैं that's it so यह था कुछ कुछ प्रॉब्म्स किस से रिलेटेड कॉलिटी इशुस से रिलेटेड आई होप आप वो क्लियर हुए होंगे नोच शाहिए इस पटिकलर वीडियो के तो magnetbrains.com पर जाके आप नोच ले सकते हैं अगर आपको कोई डाउट है इस वीडियो के रिगार्डिंग तो आप comment section में पूछ सकते हैं वो doubt thank you so much